Namaskar Dosto, मैं Somveer एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Tech So में। दोस्तों आज की इस Video में हम बात करने वाले हैं Airtel payment bank का saving account कैसे आप खोल सकते हो अपने घर बैठे, वो भी अपने mobile से। किसी भी KYC shop पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आप लोगों को, सारा प्रोसेस आप, आप अपने mobile से कर सकते हो और दो मिनट के अंदर अंदर आप लोगों का अकाउंट खुल जाएगा। यहाँ पर कैसे करना होगा सब कुछ इस Video में स्टेप बाई स्टेप बताऊँगा, तो Video को आखिर तक देखना। Video पसंद आए लाइक कर देना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब भी कर लेना ताकि आगे भी आप लोगों को इसी टाइप के वीडियोस देखने को मिलते रहें। ठीक है, सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, ये एयरटेल का एक thanks नाम का ऐप है, इसको इंस्टॉल कर लेना है। ठीक है, और ये जो bank account है वो मैं आप लोगों को पहले ही क्लियर कर दूं, ये पेमेंट बैंक है। तो पेमेंट बैंक और जो फिजिकल बैंक होती हैं उनमें आप लोगों को डिफरेंस ज़रूर से पता होना चाहिए। जो पेमेंट्स बैंक होती हैं वो ऑनलाइन ट्रांजेक्शन के लिए होती हैं, यानी कि आप लोग इसमें से कैश नहीं निकाल सकते। कैश भी निकाल सकते हो लेकिन उसके लिए फ़िज़िकल कार्ड आप, आप लोगों को मंगवाना पड़ेगा, उसका कुछ एक्स्ट्रा चार्ज लग जाता है। तो मैं आप लोगों को रिकमेंड नहीं करूँगा ये चीज़। अगर आप Airtel payment bank का अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो वो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के लिए ही करना, ठीक है। बाकी अगर आप लोगों को वैसा अकाउंट चाहिए तो आप किसी फिज़िकल बैंक जैसे कि एसबीआई हो गया, बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, पंजाब नेशनल हो गया, उसमें कर लेना, ठीक है। ये वाला हम अकाउंट ओपन करने वाले हैं ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को एक नीचे इस वाले ऐप में यहाँ पे एक बैंकिंग का सेक्शन मिलता है, बैंकिंग वाले सेक्शन में जाओ। यहाँ पे जाने के बाद में आप लोगों को वॉलेट का, ये वॉलेट मैं नहीं बताऊंगा, वॉलेट आप लोग ईजिली यहाँ से एक्टिवेट कर सकते हो। वॉलेट वाला नहीं बताने वाला हूँ मैं, अकाउंट वाला बताने वाला हूँ, saving account आप कैसे ओपन कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे एक वॉलेट वाला सेक्शन मिलेगा, आप लोग इसी वाले वॉलेट पे क्लिक करो। जैसे अपग्रेड KYC वाला एक सेक्शन आ रहा होगा, उसी पे क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद में आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप लोगों को बताया गया है कि आप लोग कैसे कर सकते हो, क्या-क्या आप लोगों को रिक्वायरमेंट होंगी, ठीक है। यहाँ नीचे आप लोगों को एक ऑप्शन मिलेगा, get digital saving bank account, ये वाला ऑप्शन दिखाई देगा आप लोगों को, इसी पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद में आप लोग आ जाओगे इस वाले पेज पे। इस वाले पेज पे आने के बाद में कुछ इन लोगों ने अपने जो bank account हैं उनकी कुछ डिटेल्स दी गई हैं, जैसे कि अर्न सिक्स परसेंट इंटरेस्ट एनुअल, यानी कि एक साल में छः परसेंट के हिसाब से आप लोगों को ब्याज मिलेगा जितना भी आप इस saving account में पैसे रखोगे उसका, ठीक है। साल में मिलेगा छः परसेंट, महीने का नहीं मिलेगा, ये याद रखना, ठीक है। नॉर्मली जो फिजिकल बैंक होती हैं वो चार परसेंट या साढ़े तीन परसेंट या पाँच परसेंट से ज़्यादा कोई नहीं देते हैं, ये छः परसेंट दे रहे हैं, अच्छा है, ठीक है। बाकी यहाँ पे सेफ्टी के नाम पे इन लोगों ने बोला है कि आपका जो भी पैसा है वो सेफ्टी रहेगी, सेफ रहेगा यहाँ पे। और नौ सौ साठ रुपये तक की यहाँ पे सालाना की आप अर्निंग भी कर पाओगे, जो कि कैशबैक के माध्यम से होगी आप लोगों की, ठीक है। आप लोगों को लेना कैसे है, how do I register for a digital saving account, ये वाला ऑप्शन आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा, कैसे आप ले सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों को फर्स्ट वाले सेक्शन में दिखाई दे रहा होगा डॉक्यूमेंट चेक, यानी कि डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को देने होंगे, डिटेल्स देनी होंगी कुछ। उसके बाद में वीडियो KYC होगी, यानी कि वीडियो वेरिफिकेशन आप लोगों की होगी। उसके बाद में कोई नहीं, बस इतना ही काम करना है आप लोगों को, डॉक्यूमेंट्स देने हैं और अपनी डिटेल्स कुछ देनी है। उसके बाद में आप यहाँ से वीडियो वेरिफिकेशन करवा सकते हो। उसके बाद में आप लोगों का विद इन थर्टी सेकेंड में आप लोगों की हो जाएगी, ठीक है। मतलब बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा आप लोगों का, एक दो मिनट में आप लोगों का यहाँ से Saving account खुल जाएगा। मैंने ऑलरेडी बहुत सारे खोले हुए हैं अकाउंट, इस वजह से मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे गेट स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में इस वाले पेज पे आ जाओगे। इस वाले पेज पे आने के बाद में आप लोगों को कुछ बातें याद रखनी है, जैसे कि जो आधार कार्ड आप यहाँ पे लगाओगे उस आधार कार्ड में मोबाइल नंबर ज़रूर लगा होना चाहिए, और जो पैन कार्ड या फिर आधार कार्ड जिस व्यक्ति का आप bank account यहाँ से ओपन करना चाहते हो उनकी एज अठारह से ऊपर की होनी चाहिए, अठारह से नीचे की नहीं हो, ठीक है। यहाँ पे आधार कार्ड नंबर डाल लो, यहाँ पे पैन कार्ड नंबर डाल लो, और इनकी जो टर्म एंड कंडीशन है यानी कि ये बॉक्स है, इस पर क्लिक करके आप यहाँ से नेक्स्ट कर देना, ठीक है। मैं आप लोगों को लाइव करके नहीं दिखाऊंगा, बस प्रोसेस मैंने आप लोगों को समझा दिया कि कैसे आप कर सकते हो, इसी तरीके से कर सकते हो, ठीक है। मैंने ऑलरेडी बहुत सारे अकाउंट खोल के रखे हुए हैं, इस वजह से मैं बोल रहा हूँ। ये वाला मैंने नया अकाउंट अभी आप लोगों को समझाने के लिए लिया है, तो मैं मुझे बैंक अकाउंट्स की कोई ज़रूरत भी नहीं है, काफ़ी सारे मेरे पास ऑलरेडी अकाउंट हैं, ठीक है। मैंने आप लोगों को प्रोसेस बता दिया। अब इतना काम अगर आप कर लोगे, जैसे कि आधार कार्ड और पैन कार्ड नंबर दे के नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो आप लोगों की कॉल चली जाएगी वहाँ पे जो उनके कस्टमर केयर वाले जो बंदे होते हैं उनके पास, और उनको आपका फेस रिवील करवाना होगा, यानी कि वीडियो वेरिफिकेशन आप लोगों को करवानी पड़ेगी, और आप लोगों का इंस्टेंट bank account यहाँ पे Saving bank account open हो जाएगा, जिसे आप कहीं पे भी किसी भी प्लेटफॉर्म पे यूज़ कर सकते हो, जैसे कि फ़ोन पे या फिर पेटीएम या फिर गूगल पे, इस टाइप के जो भी प्लेटफॉर्म हैं वहाँ पे हर जगह पे ये वाला bank account आप लोगों का यूज़ हो जाएगा। और यूपीआई के वाया मनी ट्रांसफ़र कर सकते हो, बैंक ट्रांसफ़र कर सकते हो, या फिर जो मतलब रिचार्ज वगैरह डीटीएच या फिर इलेक्ट्रिसिटी बिल पेमेंट होते हैं वो सारे के सारे आप कर पाओगे ईजिली, ठीक है। Hopefully आप लोगों को समझ में आ गया होगा कैसे ये अकाउंट ओपन करना होता है, सब कुछ मैंने बता दिया है इस वीडियो में। अभी भी कोई डाउट रह गया हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। चलो तो इसी के साथ वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, फिर मिलते हैं एक और ऐसी वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहना।